It was a rubber coat. उन्होंने क्या पहना होता है? एक रबर का coat worn by the doctor. Doctor ने रबर का कोट पहना होता है। He somehow bought such a coat for himself. तो चंदू जब उनके कपड़ों को देखता है तो वो सोचता है कि मैं भी वैसे ही कपड़े लेकर आऊँ, इसीलिए वो अपने लिए भी एक वैसा ही कोट खरीद लेता है। He brought a pant and pump shoes also. इसके साथ ही वो पैंट भी खरीदता है, पंप शूज़ भी खरीदता है। He brought new set of his professional thing and a leather bag. इसके साथ ही वो एक लेदर का बैग खरीदता है और अपना जो प्रोफेशनल थिंग्स यानी कि जो बार्बर के लिए जो भी थिंग्स का यूज़ होता है उन सब चीज़ों को वो खरीद लेता है। With this new dress he went to the zamindar house early morning for shaving as usual. तो ये सब चीज़ों के साथ अपनी नई ड्रेस पहनकर, लेदर का बैग लेकर, जो भी उसने नए प्रोफेशनल थिंग्स खरीदी थी वो सब लेकर वो ज़मींदार के घर जाता है अर्ली मॉर्निंग में शेविंग करने के लिए, जैसे कि वो डेली जाता था। The landlord become furious to see him in this dress, he turn him out. तो जैसे ही लैंडलॉर्ड जो ज़मींदार उन्हें देखते हैं इस प्रकार के कपड़ों में तो वो गुस्सा हो जाते हैं एंड उसे कहते हैं कि तुम वापस चले जाओ। राम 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 से सैट विजय चंद। तो जो विजय चंद है वो क्या कहते हैं? राम राम राम, जो कि बर्ली लैंडलॉर्ड्स होते हैं, बर्ली के ज़मींदार होते हैं। Touching the sacred thread which hang over his ear, और इसके साथ ही उनके ईयर पर जो सेक्रेड यानी पवित्र धागा हैंग ओवर यानी कि लगा हुआ होता है उसे वो टच करते हैं। Just he had, he had just been to be lavatory, जैसे कि एक शगुन टाइप वो कर रहे होते हैं कि जब भी हम कुछ गलत देख लेते हैं तो हम टच करते हैं ना अपने ईयर्स को, उस तरीके से कुछ। The son of a pig, कि तुम पिग के सन बेटे हो। He is bringing a leather bag of cow hide into our house. तो जो लैंडलॉर्ड जो ज़मींदार होते हैं वो कहते हैं कि ये जो चंदू है वो एक लेदर का बैग लेकर आया है जो कि गाय के यानी कि मांस से बना हुआ है, हमारे घर में या हमारे घर पर क्या है एक लेदर का बैग लेकर आया है। And the coat of the morro of, इसके साथ इसका जो कोट है वो भी क्या है मोरो का बना हुआ है। I don't know some other animals, और मुझे नहीं पता और अन्य जानवर के बारे में, यानी कि वो कहते हैं कि ये वो चीज़ें लेकर आए हैं यानी कि जानवर का जो चमड़ा है वो हमारे घर पर लेकर आए हैं जिसके कारण जो हमारा घर है वो दूषित हो गया है। Those evil black अंग्रेजी शूज़, इसके साथ ही ये अंग्रेजी शूज़ पहन कर आया है। गेट आउट गेट आउट, निकल जाओ निकल जाओ। You son of a devil, तुम शैतान के बेटे हो। You will defile my religion, और तुम मेरे धर्म को भ्रष्ट कर रहे हो। I suppose, मुझे लगता है, यानी कि यहाँ पर जो लैंडलॉर्ड है वो कहते हैं कि मुझे लगता है you have no fear of anyone, कि तुम्हें अब किसी का डर नहीं है। Now that your father is dead, क्योंकि जो तुम्हारे पिता हैं उनकी डेथ हो चुकी है, इसीलिए तुम अब अपनी मर्जी करने लग गए हो। But I am wearing the cloth of a doctor Jagirdar sahab said Chandu. तो यहाँ पर जो चंदू है वो कहता है कि मैंने तो सिर्फ डॉक्टर के कपड़े ही पहने हुए हैं। Go away you swine, go away, निकल जाओ तुम निकल जाओ। And wear cloth befitting your low status, और तुम वो कपड़े पहन कर आओ जो तुम्हारे लो स्टेटस को मैच करें एज ए बार्बर, कि तुम एक नाई हो।
And you don't let me see you practice any of your new fangled notion और तुम मुझे मत दिखाओ कि तुम एक नया नोशन को प्रैक्टिस कर रहे हो, यानी कि तुम एक नई सोच को चलाना चाहते हो। I will have you flogged मैं तुम्हें इसका दंड दूँगा। And Chandu was insult by the sahukar and other also तो जो चंदू है वो, यानी कि जो साहूकार है वो चंदू को बहुत ज़्यादा इंसल्ट करते हैं। इसके साथ ही और भी जो लोग होते हैं, जब ये सारी आवाज़ें सुनते हैं तो वो वहाँ पर इकट्ठा हो जाते हैं और वो भी क्या है, चंदू की इंसल्ट करते हैं। He run away from them तो जो चंदू है वो वहाँ से चला जाता है and earn some money by shaving road side people इसके साथ ही क्या है कि अब वो रुपये कमाने लग जाता है। जो रोड साइड पीपल होती हैं वहाँ, यानी कि रोड साइड पे बैठकर वो लोगों की वहाँ पर शेविंग करता था, जिससे वो कुछ रुपए कमाने लग गया था। And the people in the district court इसके साथ ही वो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट जाता था और वहाँ के लोगों की वो शेविंग करता था, जिससे कि क्या वो रुपए कमा सके। Where he was sitting on the pedestal of the lawyer carriage तो वो लॉयर के ऑफ़िस के जो बाहर पेडिस्टल होता है वहाँ पर बैठ जाता था। फ्रॉम the lawyer सन और वकील के बेटे से ही ही ब्रॉट अ साइकिल तो वो एक साइकिल खरीदता है फॉर फाइव रुपीज़ पाँच रुपये में क्या है, वो एक साइकिल खरीदता है। His plan was to go to the city तो वो ये प्लान बनाता है कि वो अब सिटी में जाएगा ऑन the cycle कि वो साइकिल से सिटी यानी शहर में जाएगा एंड वर्क there और वहाँ पर काम करेगा। He could earn more there और वो वहाँ पर ज़्यादा रुपए कमाएगा। He started learning to ride a cycle with the help of his friend तो अब वो क्या है कि साइकिल चलाना सीखता है अपने फ्रेंड की हेल्प से। He fell down once and twice तो वो एक या दो बार साइकिल चलाते टाइम या साइकिल सीखते टाइम गिर भी जाता है। The people जो लोग होते हैं, जैसे कि साहूकार लैंडलॉर्ड ज़मींदार मैन सा हिम जो उसे देखते हैं एंड लाफ्ट एट हिम और उस पर हँसते हैं। दे अगेन अब्यूज्ड हिम इसके साथ ही वो उस, उन, यानी कि उन्हें वो जो लोग होते हैं वो चंदू को अब्यूज करते हैं, यानी कि उसे कुछ भद्दा बुरा बोलते हैं। He felt hurt तो जिसके कारण जो चंदू है वो बहुत ज़्यादा दुखी हो जाता है। He decide to teach them a lesson तो जो चंदू है वो डिसाइड करते हैं कि इन्हें एक सबक सिखाया जाना चाहिए। He decide to strike and not to go for shaving and hair cutting in the house of the village people for three days. तो वो ये डिसाइड करता है कि वो स्ट्राइक पे जाएगा, यानी कि वो लोगों के घर पर नहीं जाएगा बाल काटने के लिए या शेविंग करने के लिए तीन दिनों तक। He went to the district court तो अब वो क्या है कि वो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट जाता था वहाँ पर sitting on the pedestal of the lawyer carriage इसके साथ ही जो लॉयर का ऑफ़िस होता था वहाँ पर उसके बाहर बैठ जाता था। He went to city and earn more than he did in the village तो वो वहाँ पर जाता था सिटी में, वहाँ पर रुपये कमाता था। जितने कि वो गाँव से रुपये कमाता था, उससे ज़्यादा वो सिटी से रुपये कमाने लग गया था। He brought new clothes new tools इसके साथ ही वो नए नए कपड़े खरीदने लग गया था। नए टूल्स उसने खरीद लिए and he brought gift for his friend इसके साथ ही उसने कुछ गिफ्ट खरीदे अपने फ्रेंड्स के लिए।
पीपल ऑफ द विलेज तो यहाँ पर चंदू के बारे में तो पता चल गया कि जो चंदू है जब यानी कि उसने लोगों की शेव वगैरह करना छोड़ा तो उसकी जो लाइफ है वो तो अच्छी बन गई। बट गाँव के जो लोग थे उनकी लाइफ कैसी थी तो ये देखते हैं। पीपल ऑफ द विलेज गाँव के लोग। The landlord the sahukar and other had to go without shaving for three days तो जितने भी गाँव के लोग थे वो तीन दिनों तक बिना शेव के रहे। देयर फेस लुक ऑकवर्ड जिनके कारण उनका जो फेस था वो भद्दा दिखाई देने लग गया था। Chandu took his friend to the bazaar to show him their faces तो चंदू अपने फ्रेंड को लेकर जाता है बाज़ार में और उन सब गाँव के लोगों के जो फेस है उन्हें दिखाने लेकर जाता है। ही सैड दैट वो कहता है they had laughed at him that day कि ये लोग मुझ पर हंसे थे उस दिन। They had insult him so much इन लोगों ने मेरी इंसल्ट की थी बहुत ज़्यादा। Now it was his turn to laugh at them अब मेरी बारी है कि मैं इन पर हंसूँ। They would now realise pitiful condition अब ये महसूस करेंगे कि कितना बुरा लगता है। Chandu and his friend went to the sahukar shop तो जो चंदू और उसका मित्र होते हैं, वो साहूकार शॉप पर जाते हैं। द पीसेंट जो किसान होते हैं लैंडलॉर्ड जमींदार वर ऑल्सो देयर वो भी लोग वहाँ पर होते हैं। विद हिज बियर्ड यानी कि उनकी शे बियर्ड दाढ़ी होती है अनशेव फेस मीन्स वही हो गया फॉर थ्री डेज़ यानी कि उनकी बियर्ड होती है तीन दिनों से। ही लुक शबी तो वो सभी शबी दिखाई दे रहे थे, अच्छे नहीं दिखाई दे रहे थे। He dye his hair and moustache तो जो साहूकार होता है उसने अपने जो हेयर हैं और जो अपनी मुस्टैक मूछे हैं उसे डाई किया हुआ था, रंग किया हुआ था। हिज बियर्ड वाज वाइट लेकिन उसकी जो दाढ़ी थी वो सफ़ेद थी। ही लुक अगली जिसके कारण वो भद्दा दिखाई दे रहा था। The sahukar with his brown moustache look like a leper जिसके कारण जो साहूकार है वो अपनी ब्राउन मुस्टैक के कारण लिपर की तरह दिखाई दे रहा था। लिपर एक एनिमल है। Chandu told his friend to go past shop running saying loudly तो चंदू है जो अपने फ्रेंड को कहता है कि तुम पिछली शॉप पर जाओ और भागते हुए ज़ोर ज़ोर से बुलाओ bearer bearer he did so तो उसका जो फ्रेंड है वो ऐसा ही करता है। The peasant could not help laughing तो जो किसान होते हैं वहाँ पर खड़े, वो उनकी, यानी कि जब उनका मजाक उड़ाते हैं साहूकार और लैंडलॉर्ड्स का तो जो पीसेंट है वो उनकी हेल्प नहीं करते हैं लाफिंग में, यानी कि वो चुपचाप वहाँ पर खड़े रहते हैं। The landlord with his white beard look old man जो ज़मींदार है वो अपनी सफ़ेद दाढ़ी के कारण एक ओल्ड मैन की तरह दिखाई देता है। He had married a young girl और उसने एक यंग गर्ल से शादी की थी। The girl threatened to go away leaving him तो वो जो लड़की होती है वो उसे धमकी देती है ज़मींदार को कि वो जो लड़की है वो ज़मींदार को छोड़कर चली जाएगी and marry a younger person और वो किसी यंगर पर्सन से क्या है शादी कर लेगी।
The young villager went the village elder went to Chandu's mother तो जितने भी गाँव के लोग होते हैं, वो चंदू की मदर के पास जाते हैं एंड सैड दैट वो कहते हैं they would get Chandu arrested by the police की वो पुलिस के द्वारा चंदू को अरेस्ट करवा देंगे। However Chandu mother was a sharp tongue lady लेकिन जो चंदू की मदर होती है, वो जवाब देने में माहिर होती है। She sent them away insulting them तो वो जितने भी गाँव के लोग होते हैं, उन्हें वापस भेज देती है, उनकी इंसल्ट कर देती है। The villager thought of inviting a barber from nearby village Varka तो जो भी गाँव के लोग होते हैं, वो ये सोचते हैं कि क्यों ना हम जो पास का गाँव है वर्का, वहाँ से बार्बर को बुलाएँ by paying from him higher remuneration कि उसे ज़्यादा रुपये देकर हम उस बार्बर को बुलाएँगे और अपनी जो भी हेयर कटिंग है या शेविंग है वो करवाया करेंगे। But they could not succeed in in it लेकिन उनका ये जो प्लान है, उसमें उन्हें सफलता नहीं मिलती है। Chandu was too short for them जो चंदू है उनके लिए बहुत ज़्यादा चतुर होता है, चलाक होता है। He thought of a plan तो वो एक प्लान सोचता है। Having seen the shop of Niranjan Das the barber of the town तो जैसे ही वो निरंजन दास जो कि बार्बर होता है टाउन का, उसकी शॉप को देखता है he made a scheme of opening a shop on the way side तो वो सोचता है कि वो भी एक शॉप को खोल लेगा यानी कि way side at the head of the bazaar जो कि बाज़ार के बीचों बीच होगी in the partnership with his cousin और किसके थ्रू एक पार्टनरशिप करेगा अपने कज़न के साथ, और वो कज़न कौन होंगे? द बार्बर ऑफ़ वर्का जो वर्का के बार्बर हैं वो with Dhunnu and the other barbers दोनों के बार्बर और वो सभी बार्बर जो कि within a range of seven miles from his village जो कि उसके विलेज के आसपास का जो भी एरिया है सेवन मील्स का, वहाँ के जितने भी बार्बर्स हैं उन सब के वो एक यूनियन बनाएगा और एक शॉप खोलेगा। He called a special meeting of all the barbers तो वो एक स्पेशल मीटिंग बुलाते हैं सभी बार्बर्स की। He was a gifted speaker यानी कि वो एक बहुत अच्छा स्पीकर होता है। He convince them all that तो वो सभी को मना लेता है, इस बात के लिए कन्वेंस कर लेता है that it was the time कि समय आ चुका है। The elder of the village कि जो गाँव के लोग हैं come to them to be shaved कि गाँव के लोग बार्बर के पास आएँगे शेव करवाने के लिए rather than they should go them from house to house like their slaves हालाँकि यानी कि भाई जो भी गाँव के लोग हैं वो उनके पास आएँगे शेव करवाने, न कि जो बार्बर हैं वो लोगों के घर पर जाएँ शेव करने के लिए लाइक अ स्लेव गुलाम की तरह। Thus Rajkot district barber brothers hair dressing and shaving salon was started. तो इस तरीके से जो राजकोट डिस्ट्रिक्ट है वो खुल जाता है, यानी कि वो एक शॉप खोल लेते हैं। This was the barber trade union तो ये बार्बर ट्रेड यूनियन बनती है। It was follow by many other active trade unions of working man. तो इस तरीके से उन्होंने, यानी कि जो चंदू है उसने एक नया यानी सिस्टम शुरू किया जो कि बहुत लोगों के द्वारा फॉलो किया जाता है, जितने भी वर्किंग मैन्स होते हैं। तो इसीलिए जो नरेटर है वो ये कहते हैं कि जो चंदू है वो मॉडर्न जो भी इंडिया है, मॉडर्न इंडिया, उसका एक मेकर है। इसके साथ ही एक इंपॉर्टेंट बात ये भी आती है कि जो चंदू है वो बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट होता है, जो पढ़ाई में भी वो बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट होता है। इसके साथ ही जो ऑथर है वो ये कहता है कि जो चंदू है वो काइट्स उड़ाने में भी बहुत अच्छा माहिर होता है। इसके साथ ही वो जो बटरफ्लाइज होती हैं या जो बीज होती हैं उन्हें भी अलग तरीके से पकड़ता है। तो ये क्वेश्चन एक्सप्लेनेशन भी आई हुई थी जिसमें ये कहा गया था कि जो चंदू है वो बहुत अच्छा काइट उड़ा लेता है। इसके साथ ही वो जो बीज वगैरह होती हैं या जो बटरफ्लाइज होती हैं उन्हें भी पकड़ लेता है। तो चंदू क्या करता था, एक धागे को लेकर बटरफ्लाइज के जो पैर होते हैं उसमें अड़ा देता था, जिससे कि क्या है वो बटरफ्लाइज को पकड़ लेता था, कुछ इस तरीके का, जिसके कारण जो ऑथर है वो कहते हैं कि जो चंदू है वो बहुत ज़्यादा शार्प माइंडेड है। इसके साथ ही यहाँ पर जो ऑथर हैं वो कहते हैं कि जो हम लो कास्ट या हाई कास्ट इस तरीके का भेदभाव करते हैं तो ये जो भी बातें हैं ये यंग जनरेशन में नहीं है, बल्कि ये सारी बातें ओल्ड जनरेशन में है। और जो ओल्ड जनरेशन के लोग होते हैं वो बच्चों में स्टार्टिंग से ही इन सब बातों को उनके माइंड में डालना शुरू कर देते हैं, जिसके कारण जो यंग जनरेशन के बच्चे होते हैं वो भी इस तरीके की बातें सीख जाते हैं और इसी तरीके से ये जो बातें हैं लो हाई क्लास की ये आगे चलती रहती हैं। तो हमें इस प्रकार की जो बातें हैं उनसे बचना चाहिए। हमें लोगों के गुण के आधार पर देखना चाहिए, ना कि किसी को जाति के आधार पर भेदभाव करना चाहिए। सो आई होप आपको ये स्टोरी समझ में आ गई होगी। अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, आपका डाउट दूर कर दिया जाएगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो please like my video, subscribe my channel. Thank you friends for watching my video. Thank you.